और ऐसे बहुत सारे विचारक चिंतक हैं जिनका साहित्य और चिंतन नष्ट हो रहा है। उनको जो अम्बेडकराइट स्कॉलर हैं, जो मंडल आरक्षण से 90 के बाद आई हुई ओबीसी के स्कॉलरशिप है, जनरेशन है, या ट्राइबल्स के यंग रिसर्चर हैं, इन सबको समेकित रूप से ग्राउंड पे जाके रियल रिसर्च करके लाके उन राइटिंग्स को एकत्रित करके।
पढ़ेगा BAHUJAN तभी तो बढ़ेगा BAHUJAN. सोचिए, इस देश में जाति के नाम पर जिनको पढ़ने नहीं दिया गया, वो कैसे खुदाई करके अपने पूर्वजों का इतिहास, मजबूत भारत का इतिहास, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी और समानता का इतिहास ढूंढ रहे हैं। मेरे साथ धर्मवीर गगन हैं जो पीएचडी कर चुके हैं और पता है किन पर? पेरियार ललई सिंह यादव। एक सीरीज आई है इनकी, जो तस्वीरें देख रहे हैं विंडो में, 5 किताब की सीरीज आई है और आपको जानकर हैरानी होगी कि 2 एडिशन इसका छपते ही बिक गया है, तीसरा एडिशन आने वाला है। पेरियार ललई सिंह यादव पर बहुत किताबें लिखी जा रही है, लेकिन बाकी चीज़ों से वो कैसे अलग है। और कल 7 फरवरी को पेरियार ललई सिंह यादव का परिनिर्वाण दिवस भी है। कैसे वो बुद्ध की तरफ गए, कैसे उन्होंने पेरियार ललई सिंह यादव को हिंदी में छापा, पेरियार ललई सिंह यादव ने पेरियार की सच्ची रामायण को हिंदी में ट्रांसलेट किया और कैसे उनको उत्तर भारत का पेरियार कहा जाने लगा। इन सब बातों पर समझेंगे, उस किताब को में भी आप पढ़ सकते हैं। और आज हम लोग कोशिश करेंगे कि खुद धर्मवीर गगन से जानें। धर्मवीर साहब, पहले तो बधाई हो इस शानदार किताब के लिए, और 2 एडिशन बिक चुके हैं लगभग 25 लाख रुपए के।
सर्वप्रथम तो आपका बहुत बहुत आभार, वरिष्ठ पत्रकार shambhu और National Dastak मैं आभार प्रकट करता हूँ कि मुझे बौद्धिक और एकेडमिक बात को रखने का मौका दिया। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत आभार। ये कृति पूरी सृजित करने में, संकलित संपादित करने में मुझे 7 साल लगा और रिसर्च 5 खंड में, ये पूरी पेरियार ललई सिंह ग्रंथावली 5 खंड में है, 2000 पेज है और राजकमल प्रकाशन समूह से छपी है।
ये 5 किताब जो देख रहे हैं उसको लिखने में
1 सितंबर 2015 से मैं यात्रा शुरू किया था, 1 सितंबर 2022 को शुरू हुई। ये अपने पुरखों का इतिहास है, अपना साहित्य और चिंतन है जो कब्र में चला गया था, उसको खोज के मैंने कोशिश की कि उन मृतप्राय हड्डियों में जान डाल दी जाए, रुधिर डाल दी जाए। और सच में अब लग रहा है जिस प्रकार लोगों ने सराहा है, खरीदा है, लगातार पढ़ रहे हैं, जिस तरह प्रोत्साहित करने वाले मुझे फ़ोन आते हैं, तो मुझे लग रहा कि सच में पेरियार ललई सिंह का साहित्य संपूर्णता में जीवित होकर दौड़ रहा है, चल नहीं रहा है। पूरे भारत में लोगों में बहुत उत्साह है। प्रथम खंड जो है छपा और 42 दिन में बिक गया। प्रथम संस्करण छपा और 42 दिन में बिक गया। कोई 100 रुपये की किताब तो है नहीं, 5 खंड 2000 पेज है, 2000 मूल्य है, राजकमल प्रकाशन समूह ने छापा है। तो बहुजनों में अपना साहित्य पढ़ने का इतना उत्साह देखकर मैं अभिभूत हूँ। प्रथम खंड 42 दिन में समाप्त हुआ, द्वितीय संस्करण समाप्त होने की स्थिति में है, तृतीय संस्करण की तैयारी चल रही है। तो अपना साहित्य जो क्लास व वर्ग पाता है, कैसे पढ़ता है, इस पूरी प्रक्रिया को मैं देख पा रहा हूँ। पेरियार ललई सिंह से अनुराग वैचारिक रूप से मेरा हुआ, और जिस दौर में हम लोग बौद्धिक और एकेडमिक दुनिया में हैं, हाँ, रिसर्च मेरा है।
आपने पीएचडी भी उन्हीं पर किया है?
और रिसर्च क्या मूलतः ये पेरियार ललई सिंह की किताबों, पत्र, भाषण आदि का संकलन है। उसमें दो दौर के दुर्लभ पर्चे पर, हाँ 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 हाँ, तो उस दौर के पूरा पर्चे, पंप, हाँ हाँ, उसको मैंने संकलित संपादित किया है बेसिकली।
नहीं, पीएचडी भी आपका उसी पर है ना, आप पीएचडी उसी पर अवार्ड हुए हैं ना, पेरियार ललई सिंह यादव के जीवन पर, दिल्ली यूनिवर्सिटी से।
और 1960-70 के दौर में कैसे आंदोलन चल रहा था, उन दुर्लभ दस्तावेजों को आप पाएंगे, किताबों को पाएंगे। इस पूरी प्रक्रिया में 7 साल लगा है। और मैं मूलतः आजमगढ़ उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। मेरी पढ़ाई लिखाई इलाहाबाद से हुई, बीए मेरा हुआ, फिर बीएचयू से एमए कर रहा था, मन नहीं लगा छोड़ दिया। फिर हंसराज कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी से एमए किया, फिर हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी से एमफिल किया, फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी से पीएचडी किया और जेएनयू से भी पोस्ट डॉक कर रहा हूँ।
आपको क्या प्रभावित, जब आपने पूरा पेरियार सिंह ललई यादव को अब तो आपने जी लिया, 7 साल लगे, उसमें सबसे ज़्यादा आपको क्या प्रभावित कर रहा है?
सबसे ज़्यादा प्रभावित और प्रासंगिक करने वाला विषय जो आज वर्चस्ववाद का समय है, जिस प्रचंड वर्चस्ववाद से हम जूझ रहे हैं, उसका पूर्ण प्रत्युत्तर है इनके चिंतन में, साहित्य में। और वो वैचारिकी व्यवहार में कैसे उतरे, एक्टिविज्म में कैसे आए, वो पूरी प्रविधि है। कैसे ये लोग जहाँ जाके कैडर लगाते थे, फिर वहाँ से चिंतन लेके आते थे, फिर चिंतन को लिखते थे, फिर उस चिंतन को समाज में लेके जाते थे। इस ग्रंथावली के पाते हुए, इस चिंतन को पढ़ते हुए मैंने पाया, तो यही सोच थी मेरी कि आज जो वर्चस्ववाद का प्रचंड समय है, इस वर्चस्ववाद के प्रचंड समय का काउंटर इन्हीं कृति से हो, ऐसी ही कृतियों से हो सकती है। तो मैंने इसको चुना कि इसको संकलित संपादित किया जाए। आज सबसे अधिक उत्तर भारत में मुझे लगता है कि पेरियार ललई सिंह का चिंतन प्रासंगिक है, इसी कारण सबसे अधिक पढ़ी जा रही है कृति। तमाम विद्वानों चिंतकों की कृतियां छप रही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पढ़े जाने का कारण कि जो BAHUJAN वर्ग है वो चाह रहा है कि हमारी मुक्ति की कौन सी ऐसी वैचारिक कृति है कि जिसको हम पढ़ें और हमारी सोच, हमारी चेतना बदले और हम लड़ें वर्चस्ववाद से। तो वो कृति बहुजनों को एहसास करा रही है। सो लोग उत्साह से पढ़ रहे हैं, घरों में रख रहे हैं, अपने साथियों शुभचिंतकों को पढ़ा रहे हैं। पूरे भारत में ये पढ़ने का दौर है। मुझे फ़ोन आता है तो तमिलनाडु से, गुजरात से, राजस्थान से, कश्मीर से, मध्य प्रदेश, जगह जगह से फ़ोन आता है शुभचिंतकों का कि मैं आपकी किताब पढ़ रहा हूँ। और ये जब मैं 1 सितंबर 2015 से शुरू किया था तो मेरी दिलचस्प है कि यात्रा भी कुछ इसी प्रकार की थी। दिल्ली से मैं कानपुर जाता हूँ, कानपुर से मध्य प्रदेश की यात्रा होती है, मध्य प्रदेश से निकलने के क्रम फिर दिल्ली आता हूँ, फिर वहाँ जाता हूँ, नागपुर, महाराष्ट्र, औरंगाबाद। और ये अनुसंधान जो है बहुजनों को खास तौर से कैसे ग्राउंड पे जाके करना है, इस 7 सालों में मैंने महसूस किया, क्योंकि हमारा साहित्य विश्वविद्यालयों में, पुस्तकालयों में नहीं संरक्षित है। हमारा साहित्य संरक्षित है समाज में। यदि उसको आप बौद्धिक और अकेडमिक दुनिया में नहीं लाएंगे तो वो विनष्ट हो जाएगा। पेरियार ललई सिंह की ही किताब में अगले 5-7 सालों में दीमक खा जाती है, सब समाप्त हो जाती है। और ऐसे बहुत सारे विचारक चिंतक हैं जिनका साहित्य और चिंतन नष्ट हो रहा है। उनको जो अम्बेडकराइट स्कॉलर हैं, जो मंडल आरक्षण से 90 के बाद आई हुई ओबीसी के स्कॉलरशिप है, जनरेशन है, या ट्राइबल्स के यंग रिसर्चर हैं, इन सबको समेकित रूप से ग्राउंड पे जाके रियल रिसर्च करके लाके उन राइटिंग्स को एकत्रित करके संकलित संपादित करने की ज़रूरत है। क्योंकि मेरा स्पष्ट मानना है कि वही समाज राज करता है जिसका साहित्य होता है, वो समाज वर्ग राज करता है जिसका साहित्य होता है, और जिस वर्ग और समाज का साहित्य नहीं होता है वो गुलाम होता है। आज वेद, पुराण, स्मृति, मानस जिसका है वो वर्चस्व बनाए हुए, जो अपना इतिहास अभिधम्म पिटक मज्झिम निकाय वंश साहित्य भूल गया वो गुलाम बने हुए। आधारभूत तत्व है किसी भी वर्ग को अगर रूल करना है तो रूलिंग के लिए साहित्य बहुत जरूरी है। आप यहूदियों का साहित्य उठा के देख लीजिए, अंग्रेजों का साहित्य उठा के लीजिए, उनके पास लिटरेचर राज कर रहे हैं। तो ये हमें साहित्य संरक्षण की एक एकेडमिक प्रक्रिया को मैंने प्रेजेंट किया है। मैं चाहूँगा कि मेरे साथी शुभचिंतक इसको और बढ़ाएं, और बहुत काम की ज़रूरत है कि बुद्धा का, कबीर का, फूले का, बाबा साहब का साहित्य कैसे जन जन तक जाए और कैसे कैडर लगा लगा आज उसको समझाया जाए, ये बड़ा सवाल है। उस दौर के 1960-70 में पेरियार ललई सिंह कैसे छोटे छोटे पर्चे पम्पलेट बांटते थे जिसमें लिखा होता था नमो बुद्धाय, जय भीम, शिक्षित बनो संगठित रहो, जय पेरियार। तो छोटे छोटे पर्चे पम्पलेट 1960 में गांव, 2-3 गाँवों में से एक बच्चे को चुनते थे कि कौन बच्चा थोड़ा सा पढ़ना जानता, तो उससे बोलते थे कि ये बाबू पर्चा है, इसको जो लिखा है 2-4 बार रटा के बोलते थे, इसको जब बाबा लोग आएंगे पीपल के नीचे बैठेंगे तो यही शाम को बोलना है आपको, दोपहर में बोलना है, माएँ बैठेंगी तो वहाँ उनके सामने बोलना है। तो बच्चा 15-20 दिन बोलता था। तो पेरियार ललई सिंह और उनकी टीम और तमाम लोग जाते थे तो पूछते थे कि आप लोगों को क्या समझ में आया, तो वो बोलते थे कि कुछ कुछ कह रहा है कि पढ़ने लिखने की बात, कोई बाबा साहब अम्बेडकर की बात है, बुद्ध की बात कर रहा है। तो उन लोगों को छांट लेते थे लोग, आप उनको कैडर देते थे। उनको जब कैडर देते थे उनको अलग अलग गाँव में बांटा जाता था, अब जाके अब कैडर देते थे। तो 1960-70 के दशक में कैसे कैडर निर्माण हो रहा था। इधर चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु अगर BAHUJAN कल्याण प्रकाशन चला रहे हैं, बाबा साहब की के निर्माण 56 के बाद प्रथम जीवनी 57 में हिंदी में लेके आते हैं चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु, 57 में भाषण संपादित करते हैं, 58 में बाबा साहब के भाषण को संपादित करते हैं। तो उत्तर भारत में बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर उधर पे
पेरियार ललई सिंह यादव ने सब काम किया है।
चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु और उसी सीरीज को बढ़ाते हैं पेरियार ललई सिंह। बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर की किताब जात भेद का उच्छेद छापते हैं पेरियार ललई सिंह, उससे मुकदमा होता है।
सम्मान के लिए धर्म परिवर्तन, बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर बौद्ध धर्म ग्रहण करते हुए जो भाषण दिए थे दीक्षा भूमि नागपुर में और यवला वगैरह में कि मैं अब हिंदू धर्म छोड़ूंगा, उन सभी भाषणों का संकलन करके उसका मराठी से हिंदी अनुवाद किया पेरियार ललई सिंह। अच्छी मराठी भी आती थी पेरियार ललई सिंह को। इस किताब पे भी मुकदमा हुआ सम्मान के लिए धर्म परिवर्तन पे। उसके बाद सच्ची रामायण का मुकदमा तो बहुत प्रसिद्ध और ऐतिहासिक है। तो साहित्य समाज में कैसे जाए और कैसे वर्चस्ववादी ताकतों से जूझते हुए लड़ते हुए हमें लड़ना है, ये पेरियार ललई सिंह के साहित्य में सीख मिलती है। दरअसल उनका साहित्य और चिंतन जब पढ़ेंगे तो उन कृतियों में महसूस होता है कि किस तरह से हमें अपनी चेतना निर्माण करना है और वर्चस्ववादियों से भी लड़ना है। ये चेतना समाज में मुझे लग रहा है जा रही है, इस कारण समाज सतत खरीद रहा है, पढ़ रहा है और आज जो वर्चस्ववाद का प्रचंड समय है उसे मुक्ति का उसमें रास्ता देख रहा है। और उस चिंतन और साहित्य में मूलतः है क्या? बुद्ध का चिंतन, बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर का चिंतन और पेरियार का चिंतन। और इस चेतना के निर्माण की प्रक्रिया भी दिलचस्प है, क्योंकि वो कानपुर 18 के रहने वाले थे, देहात के पेरियार ललई सिंह, और एक लघु जमींदार प्रकार के पिता के पुत्र थे। उनके पिता चौधरी गज्जू सिंह के पास पूरी विरासत थी, बाग वाग सब कुछ। तो पिता से भी प्रेरणा मिली थी। एक मुझे लग रहा है वो बचपन का दौर रहा होगा कि वहाँ के जमींदार और सामंती टाइप की जातियों ने यह सामाजिक व्यवस्था बना रखी थी कि इस गांव में किसी भी दलित महिला, चाहे वो बेटी हो चाहे बहू, का प्रसव नहीं होगा। इसको इनके पिताजी तोड़ते हैं। संयोग से जो इनके हरवाहे थे, एक तरह से काम धाम करते थे, उनकी बहन आई हुई थी और प्रसव हो गया। तो देर रात को भागे भागे आए और चौधरी साहब चौधरी साहब कह के रोने लगे कि अब तो सामंती मेरी बहन को मारेंगे, सामंतवादी ताकतें तमाम। तो वो सुनते हैं, फिर सबको बुलाते हैं और भाला लेते हैं और गणासा वो लड़ने का प्रतीक होता था, जब भी भाला गणासा उठा लिए तो लड़ाई होगी। और जाते हैं दलित बस्ती में उनके घर पे, जो बहन जो बच्चा दी हुई होती है उनकी, मतलब पेरियार ललई सिंह की माँ उस प्रसव में शरीक होती हैं, तमाम गांव की महिलाएं और राहीर तमाम जातियाँ जाती हैं उनके साथ, और पूरा सुरक्षात्मक तरीके से प्रतिरोध करते हुए, चैलेंज करते हो कि आओ जिसको रोकना है रोक ले। चौधरी गज्जू सिंह ने चैलेंज किया था। वो पूरी प्रक्रिया होती है और उस वहाँ के सामंती जातियाँ, मनुवादी जातियाँ उस समय के बाद, उस परिघटना के बाद एकदम मौन हो जाती हैं। अब यदि हम करेंगे तो ये जातियाँ चौधरी गज्जू सिंह के नेतृत्व में हथियार उठाएंगी और हिंसा बढ़ेगी, तो वो प्रथा समाप्त होती है। तो बहुत गहरी चेतना पेरियार ललई सिंह को न्याय के लिए,
सच्ची सच्ची रामायण की तरफ कैसे रुझान हुआ?
हाँ उसको भी मैं बताऊंगा, लेकिन मैं थोड़ा सी चेतना के बारे में बता दूं। एक प्रथम घटना, ये द्वितीय घटना कि पेरियार ललई सिंह की माँ का जब निर्वाण हुआ तो पेरियार ललई सिंह के पिता चौधरी गज्जू सिंह अपने ही खेत में उनके शव का दहन किए और कहे कि भुट्टे का समय था, भुट्टा लाओ, और उसी मतलब माँ जब जल जाती हैं तो उसी लकड़ी पे भुट्टा तोड़ के खाते हैं और वो बोलते हैं कि ईश्वर, स्वर्ग, नरक आदि सब झूठा है, जो सत्य ही भौतिक संसार में ही सत्य। तुम अर्थात अंधविश्वास कर्मकांड के खिलाफ उस हजारों की जनता को संदेश देते हैं कि तुम इस पुरोहितों पंडों के अंधविश्वास कर्मकांड में न फंसो न रटो। पेरियार ललई सिंह को यह चेतना मिलती है जब 1933 में ग्वालियर नेशनल आर्मी में भर्ती होते हैं, सोल्जर होते हैं, वहाँ जाते हैं तो पहला संघर्ष करते हैं अछूतों के लिए। अछूत जातियों के जो सैनिक थे उनकी बावड़ी थोड़ा सा नीचे होती थी, उनको साबुन नहीं मिलता था, सवर्ण जाति के लोग ऊपर नहाते थे तो वो सब पानी आता था, वो सुविधाएं नहीं मिलती। तो जाते ही पहला आंदोलन इसी बात पे कर देते हैं कि ये तो भेदभाव है, सेना सैनिक तो सैनिक होता है, उसमें सैनिक अछूत या नीचा ऊंच कैसे हो सकता है। तो सवर्ण अधिकारियों ने मिलकर रेमजे मेयोर से सस्पेंड करा दिया पेरियार ललई सिंह को। लेकिन फिर ये रेमजे मेयोर के साथ सामने अपनी बात रखते हैं इंग्लिश में और बताते हैं कि भारत में सामाजिक विभेदन का ये मुख्य कारण है, इसी के खिलाफ बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर लड़ रहे हैं। महाड़ सत्याग्रह चल रहा है, मनुस्मृति जलाई जा रही है। तो रेमजे मेयोर समझते हैं इस बात को और समझ आती है तो इनकी पदोन्नति के साथ बहाल करते हैं। फिर पहला संघर्ष होता है, फिर 42 में हाई कमांडर होते हैं ग्वालियर नेशनल आर्मी में, फिर देश की स्वतंत्रता के लिए आंदोलन करते हैं, 41 दिनों की भूख हड़ताल करते हैं। दिलचस्प किसी को पता ही नहीं है, 45 में 46 में पेरियार ललई सिंह 41 दिनों की देश की स्वतंत्रता के लिए भूख हड़ताल किया और एक महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थे पेरियार ललई सिंह। फिर वहाँ से संघर्ष करते हैं, 9 महीने की जेल होती है। फिर रिटायर होने के बाद 51 में बाबा साहब से मिलते हैं ग्वालियर में ही। बाबा साहब से मुलाकात से बहुत प्रभावित होते हैं। फिर रिटायर होने के बाद जब आते हैं तो पूरा देश घूमते हैं, फिर चिंतन करते हैं कि किस तरह से वर्णवादी सोच से, जाति से, पुरोहितवाद से अपनी साथ मूल निवासियों को या बहुजनों को मुक्ति कैसे दिलाएं। तो उस चिंतन मनन के क्रम में बुद्ध, पेरियार और पेरियार ललई सिंह और बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर के साहित्य के पास पहुंचते हैं। तो सच्ची रामायण का हिंदी अनुवाद, उनको ये एहसास हो गया था कि उत्तर भारत में जो वर्णवाद का वर्चस्व का केंद्रित सार तत्व है वो ही साहित्य है, रामचरितमानस, वेद पुराण आदि, रामायण कह लीजिए, गीता आदि। ये आस्था ऐसी है यहाँ के लोगों में, वो मानसिक गुलामी कह लीजिए या उनकी आस्था कह लीजिए, जो उनके ब्रेन को संचालित करे, नियंत्रित कर रही है। तो इसके काउंटर में कौन साहित्य दिया जाए, और वो व्यक्ति, विभूति, इंटेलेक्चुअल स्कॉलर बहुत बड़ा होता है जो विकल्प देता है, रिएक्शन नहीं, विकल्प। उसमें बुद्धा सबसे नंबर पे आते हैं कि उन्होंने आर्य श्रेष्ठता, पुरोहितवादी श्रेष्ठता, ब्राह्मण श्रेष्ठता का खंडन किया कि आर्य श्रेष्ठ नहीं होते हैं, ब्राह्मण श्रेष्ठ नहीं होता है, और वर्णाश्रमी धर्म श्रेष्ठ नहीं है, गलत है। तो उसके सामने तुरंत धर्म का विकल्प दिया।
समझ रहे ना, ग्रंथ दिया। बाबा साहब ने जब हिंदू धर्म की आलोचना की तो धर्म का विकल्प दिया। पेरियार ललई सिंह के चिंतन में वही धारा पाता हूँ मैं कि तुरंत वो विकल्प कृति का लेके आते हैं कि इसका काउंटर है, उन वैसी ही कृति दी जाए तो उनके दिमाग की जड़ता को तोड़े, मानसिक गुलामी से बाहर निकलने। तो सच्ची रामायण का अनुवाद लेके आते हैं। अच्छा, दिलचस्प है कि सच्ची रामायण को पेरियार ईवी रामास्वामी ने 1930 में लिखा था। 1930 में तमिल भाषा में रामायण पादिरंगल नाम से लिखा था। 1930 का दौर आप कभी सोचिए, 1930 का दौर तमिलनाडु में जो चल रहा था और उत्तर भारत में गीता का प्रकाशन चल रहा था। गीता प्रेस उसी दौर में 1920 के आसपास स्थापित होता है, वो गीता लेके आता है। तो मुझे लगता है कि पेरियार कहीं से न कहीं से दक्षिण से काउंटर दे रहे थे गीता का। और 1958 में उसका इंग्लिश अनुवाद होता है दी रामायण ट्री रीडिंग नाम से, रामायण पादिरंगल का। फिर 1959 में हिंदी अनुवाद लेके आते हैं। तो जब हिंदी अनुवाद आता है तो धूम मच जाती है उत्तर भारत में। तो वर्चस्ववादी ताकतों को लगता है कि ये तो पूरी शूद्र, उनके अनुसार, उनके शब्दों में शूद्र कह लीजिए, मैं तो शूद्र उद्र नहीं मानता, मैं श्रवण मानता हूँ, क्योंकि उनको ग्रंथों में शूद्र लिखा गया, वेद पुराण स्मृति में शूद्र लिखा गया है, लेकिन अभिधम्म पिटक, मज्झिम निकाय, वंश साहित्य, आजीवक साहित्य में कहीं भी शूद्र हमें नहीं, हमें श्रवण कहा गया है, मूल निवासी कहा गया है, तो हम शूद्र नहीं। और पेरियार ने तो 1922 में लिखा भी, शूद्र का अर्थ होता है वेश्या की संतान। और पेरियार ललई सिंह ने 1959 में लिखा कि हरिजन का अर्थ होता है रखैल की संतान। तो अगर शूद्र किसी को कह रहे हैं तो आप शूद्र वेश्या की संतान बोल रहे हैं, अगर हरिजन किसी दलित को बोल रहे हैं तो आप रखैल की संतान बोल रहे हैं। तो ये अवधारणा हमारे लिए मानसिक गुलामी और गाली है, ये कभी नहीं बोलना चाहिए किसी भी। हम श्रवण हो सकते हैं, द्रविड़ हो सकते हैं, मूल निवासी हो सकते हैं, BAHUJAN हो सकते हैं। तो इस काउंटर में जब 1968 में आती है तो खलबला जाती हैं वर्चस्ववादी ताकतें, हिंदुत्ववादी ताकतें, कि उनको लगता है कि ये तो पूरी चेतना ही बदल देगा। तब उस पर मुकदमा होता है और उसमें सरकार उस 1968 की प्रतिगामी सरकार तर्क देती है कि ये एक समूह वर्ग विशेष की धार्मिक भावना को आहत कर रही कृति। तो कोर्ट में जाता है मुकदमा। कोर्ट में जब मुकदमा जाता है तो संजोग से ये अच्छी बात थी कि उस दौर के जज न्यायप्रिय थे और इन लोगों के पास अच्छी टीम मिल गई थी। तमाम दलित, ओबीसी, मुस्लिम वकील इन लोगों के साथ लगे थे, एडवोकेट बनवारी लाल यादव वगैरह जो बाद में हाई कोर्ट के जज भी हुए, उस दौर में एडवोकेट थे। तो इन लोग मुकदमा लड़े और जीते इलाहाबाद हाई कोर्ट से। फिर सुप्रीम कोर्ट में जाती है बात, सुप्रीम कोर्ट में भी जीतते हैं। तो मुकदमे के दौरान जो तर्क दिए गए थे उसका भी शुभचिंतकों के कहने पे इन लोगों ने किताब फॉर्म प्रकाशित किया सच्ची रामायण की चाबी नाम से, और हाई कोर्ट ने इनको हर्जाने के रूप में भी आदेश दिया। तो ये सच्ची रामायण की पूरी प्रक्रिया ये है। उसके बाद आर्यों का नैतिक पूर्व प्रकाश लिखते हैं, चूँकि एक जो श्रेष्ठता का मूल्य है कि ये श्रेष्ठ हैं और इस कारण श्रेष्ठता, तो उसी का एक काउंटर डिकंस्ट्रक्शन करते हैं जो ज्योतिबा फूले भी करते हैं गुलामगिरी में।
तो ये चलता रहता है। फिर 1970-72 के दौर में राजनीतिक विकल्प, 1960 से ही लिखना सोचते हैं, पर राजनीतिक डकैती सोचते हैं, धार्मिक डकैती। धार्मिक डकैती में कैसे दिखाते हैं कि किस प्रकार तुम्हारे जो जिसमें तुम्हारी गहरी आस्था है, उन कृतियों में जो आज चर्चा का विषय है सतत, कैसे तुम्हें गालियाँ लिखी गई हैं, कैसे तुम्हें गुलाम बनाए रखने के लिए बातें लिखी गई हैं। सोचते हैं धार्मिक डकैती के बारे में, राजनीति सोचते हैं राजनीतिक डकैती में वो बताते हैं कि किस प्रकार किस जाति का कितना परसेंट, कितना प्रतिशत जनसंख्या है और MLA कितना होना चाहिए, विधायक कितना होना चाहिए, जज कितना होना चाहिए और कितने हैं, अहिर, कुर्मी, कोयरी, पाल, गणिया, चमार, दुसार, निषाद कि है ही नहीं जात की संख्या के अनुपात में। जात जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी। ये प्रश्न मैं पाता हूँ कि 1960 में चल पड़ा था और किस तरह चंद्र प्रसाद जिज्ञासु, पेरियार ललई सिंह, रामस्वरूप वर्मा आदि इसको लेकर लड़ते हैं। पेरियार ललई सिंह की इन कृतियों में पाएंगे। इसी प्रकार साहित्य के माध्यम से अंगुलीमाल नाटक लिखते हैं, एकलव्य नाटक लिखते हैं, शंभुकवध नाटक लिखते हैं, ये एक दो और इनके नाटक हैं जो मैं बोल रहा हूँ। तो उन कृतियों में आप जाएंगे पाएंगे, पढ़ते हुए तो पाएंगे अपनी जनता को कैसे वीर संत माया बलिदान नाटक में बताते हैं कि तुम्हारा किस प्रकार सामंती ताकतें, वर्णवादी ताकतें शोषण दोहन करती हैं और सत्ता को भी संदेश देते हैं कि किस प्रकार समता का शासन होना चाहिए, जिससे जो संविधान सम्मत भारत है।
कितनी एजुकेशन थी उनकी ऐसे बाकायदा?
पढ़े तो मात्र वो सातवीं कक्षा सातवीं तक थी, लेकिन बहुत ही कुशाग्र बुद्धि, प्रतिभा के धनी व्यक्ति थे और कुशाग्र बुद्धि के व्यक्ति थे।
दुनिया भर का फिर लिटरेचर पढ़ा उन्होंने।
हाँ, दुनिया भर का लिटरेचर पढ़ी और बहुत अच्छी उनकी इंग्लिश थी। इंग्लिश के एकदम समझिए प्रकांड विद्वान थे।
कोई लेख, कोई किताब आई उनके अंग्रेजी में?
हाँ हाँ, वो मैंने लगाया है, मैंने वो सब लगाया है, वो सब लगाया, सारे दस्तावेज जो लगाया है वो जिसको आप पढ़ेंगे, पाली, प्रकृति, अपभ्रंश और मराठी, तमिल और हिंदी, इंग्लिश और देशज भाषा, सारी भाषाएं उनको आती थी।
ये सारी भाषाएं आती थी? क्या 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 क्या?
ये अंग्रेजी, पाली, प्रकृति, अपभ्रंश, तमिल, मराठी, हिंदी और देशज भाषा, कम से कम 7 भाषाएं तो मैं हाँ उर्दू भी मैं जो बोल रहा हूँ, 7-8 भाषाएं पेरियार ललई सिंह जानते थे, क्योंकि उर्दू में बहुत सारे लिखे हुए दस्तावेज मिले जिसका मैंने अनुवाद करवाया अपने उर्दू के साथियों से, उसको भी मैंने लगाया। इंग्लिश में लिखे गए दस्तावेज मिले, उसका भी अनुवाद मैंने कराया। आप पाली प्रकृति के कृतियों का बहुत गहन अध्ययन आप उनकी रचनाओं में पाएंगे। प्रोफेसर राजेंद्र प्रसाद सिंह जो भाषाविद हैं, अंतर्राष्ट्रीय सभ्यता विमर्शकार हैं, चिंतक हैं, वो तो कहे कि इनका असल रिसर्च तो यहाँ इधर होना चाहिए। और पेरियार ललई सिंह मूल चरित्र में ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल थे। ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल संपूर्णता में चीज़ों को करता है। आप पेरियार ललई सिंह, हम लोग तो संजोग से कि एक साहित्यकार के रूप में देखते हैं, लेकिन पेरियार ललई सिंह मतलब राजनीति, समाज, धर्म, दर्शन के व्यक्ति हैं। उनकी कृतियों को आप पाएंगे तो आप पढ़ेंगे कि बुद्धिज्म में भी रिसर्च के साथ, फिलासफी में भी रिसर्च के साथ, धर्म में, हाँ, धर्म की दीक्षा ली थी।
वो धम, उन्होंने धम की दीक्षा ली थी।
और उनकी इच्छा थी कि 14 अक्टूबर 1956 में जो बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर नागपुर में बौद्ध धर्म ग्रहण दीक्षा करवा रहे हैं, उनके नेतृत्व में हो रहा है, वो उसमें जाना चाह रहे थे। लेकिन वो जब अपने साथियों के संग घर से निकले तो उनको टीबी हो गई थी, तो खून की उल्टी होने लगी, तो इस कारण वो जा नहीं सके। इसका बहुत उनको मलाल था संपूर्ण जीवन कि बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर के बौद्ध धर्म की दीक्षा ग्रहण में जाता तो ये मेरे जीवन की सबसे सुखदायी घटना होती है, अगर मैं वहाँ पहुँच पाता तो। उसके बाद यह मन जो है 21 जुलाई 1967 को उनका पूरा होता है कुशीनगर में, और उन्हीं महाथेरा चंद्रमणि से जिनसे बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने कुशीनगर में, नागपुर में बौद्ध धर्म दीक्षा ली थी, वहाँ जाके बौद्ध धर्म दीक्षा ग्रहण करते हैं और घोषणा करते हैं कि मैं अब से मनुष्य हूँ और एक बौद्धिस्ट की जात नहीं होती है। अगर आपकी जाति है तो आप सनातनी हिंदू हैं, और आपकी जाति नहीं है तभी आप बौद्धिस्ट हैं। और आज से मैं चौधरी, कुंवर, यादव आदि हटाता हूँ।
जाति किसने बनाई इस पर कुछ लिखा है
हाँ, जाति पे तो गहरा डिस्कोर्स है, वो पूरा वेद पुराण शास्त्र आदि, आप आर्यों का नैतिक पोल प्रकाश पढ़ेंगे, आदि निवासियों की पहचान पढ़ेंगे, इन दो कृतियों में जाति पे, वर्ण पे, पुरोहितवाद पे गहरा विमर्श।
नहीं? उन्होंने बताया जाति किसने बनाई थी?
उनकी रिसर्च में वेद, उत्तर वैदिक कालीन ग्रंथों को वो मानते हैं। अब कोडीकृत करने की जो अवधारणा है बाबा साहब
तो अगर पेरियार ललई सिंह यादव के बारे में सारी बातें जानना चाहते हैं, 7 साल लगा है, 2000 पृष्ठों की किताब है, 2000 ना, 7 साल 2000 पृष्ठ, 5 किताबें, अगर 5 खंड में है पेरियार ललई सिंह यादव।
5 खंड में है।
इस इंटरव्यू को यहीं पर रोकेंगे, क्योंकि अगर इस किताब को आप एक बार खरीदिए, इसकी 2 संस्करण 1200 किताबें बिक चुकी हैं, लगभग 25 लाख रुपए की किताबें अब तक बिक चुकी हैं। तीसरा संस्करण आने वाला है। मुझे उम्मीद है BAHUJAN पढ़ेगा तभी इतिहास को समझेगा। बाबा साहब की कोशिश भी यही रही है कि पढ़ाई लिखाई से आपका नाता हो। पेरियार ललई सिंह यादव की एक और इस किताब को आप राजकमल प्रकाशन से ले सकते हैं। क्या अमेज़न इस पर है?
हाँ, अमेजन, फ्लिपकार्ट सब पे उपलब्ध है।
अमेजन पे है, फ्लिपकार्ट पे है। और अगर हम ज़्यादा कुछ बात कर लेंगे तो क्यूरियोसिटी ख़त्म हो जाएगी। तो एक आगे भी इंटरव्यू करेंगे हम लोग, एक आगे भी बात कर लेंगे। तब तक आपके लिए टास्क है कि अगर आप पेरियार ललई सिंह यादव के काम, उनके चिंतन, उनकी विचारधारा, उनका सोशल कंट्रीब्यूशन, पॉलिटिकल उनका समझ क्या आती है, सब जानना चाहते हैं, तो पूरब के पेरियार ललई सिंह यादव की जो पांचों ग्रंथावली है, माफ़ कीजिएगा, उत्तर भारत के जो पेरियार हैं उनके पांचों ग्रंथावली को धर्मवीर गगन साहब ने, डॉक्टर धर्मवीर गगन ने जो संपादित किया है, राजकमल प्रकाशन से आप मंगवाइए, पढ़िए और अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
आपका बहुत बहुत आभार। जय भीम, जय मंडल साथियों।
तो ये सोचिए जिस रफ्तार से बिक रही है, मैं फिर कह रहा हूँ कि जिस समाज का इतिहास नहीं होता है वो अपना इतिहास नहीं लिख पाता है। धर्मवीर गगन उसी इतिहास को फिर से जिंदा कर रहे हैं। कल पेरियार ललई सिंह यादव का परिनिर्वाण है और उस सब पर उनको हम लोग श्रद्धांजलि देते हैं, नमन करते हैं। और मैं फिर कह रहा हूँ कि पूरा जो तथागत बुद्ध हों, कबीर हों, रविदास हों, गुरु नानक साहब हों, फूले साहब हों, सावित्रीबाई फूले हों, रामस्वरूप वर्मा हो, जगदेव बाबू हों, उसी कड़ी के सबसे मजबूत आवाज़ थे पेरियार ललई सिंह यादव। एक बात बता दूं, उन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर किया इस देश के लिए, इस देश के नागरिकों के लिए। किताब पढ़िएगा, उसके बाद अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दे सकते हैं। फ्लिपकार्ट, अमेज़न पर राजकमल प्रकाशन से किताब आई है, ज़रूर मंगवाइए और तब आप कमेंट करके भी बताइए कि आपको डॉक्टर धर्मवीर गगन का काम कैसा लगा। कैमरा आशीष के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।